हेलो एब्रीवन मैं प्रियंका और आज आपके लिए देखिए यह खुबसूरत सी कैप लेकर आई हूँ इसे मैंने मल्टी कलर में बनाया हुआ है यह देखिए यह इस तरीके से आपको दिख रही है और यहां पर मैंने पॉम-पॉम नहीं लगाया हुआ है इसको मैंने दो सल लाइयों से बनाया हुआ है तो फ्रेंड्स देखिए यह जो कैप है आपको यह आपको टीने से लेके कोई भी लेडी या जेंट इस तरीकी की डिजाइन का कैप लगाएगा उसको इसली आ जाएगा तो यह देखिए काफी एक्सपेंट कर रही है यहां पर तो यह देखिए मैंने यहां पर यह बनाया हुआ है यह देखेंगे यह दूडर सा अंदर अन Seni दबा हुआ दिखे है तो यह मैंने है इसको यह दूडर ये लिएा से पूर पर सिला हुआ है तो अगर उसको बाडर देखне इसके बाडर बना हुआ है, उसे मैं ने आठ नंबर की सलाईन से बनाया हुआ है, ठीक है, तो आप यहाँ पर दिखिये जिए आपको बताओके इसे मैंने कैसे-कैसे बनाया है, तो यहाँ पर दिख रहा है, जो बड़ा kabel और यह kabel, यह दोनों का set है जो की ये 10 और ये 8 फंदे हैं तो ये 18 फंदे का set है ठीक है तो मैं आपको यही पूरा pattern आपको बना कर दिखाऊंगी तो friends मैंने अभी इसमें देखी 18 प्लस 2 फंदे ले लिए हैं ताकि मैं आपको दिखा सकूँ वैसे ये हमारा डिजाइन 18 फंदों का ही है ठीक है तो दीखे हम यहाँ पर कैसे हमें करना है तो सबसे पहले जब आपका डिजाइन शुरू होगा कैप के लिए या आप इस डिजाइन को किसी में भी डाल सकते हैं तो दीखे सबसे पहले हम क्या करेंगे ये हम दो फंदे उल्टे वुनेंगे ठीक है इस तरीके से दो फंदे आप उल्टे वुनेंगे फिर धागा पीछे करेंगे और दस फंदे जो हैं आपके उन्हें आप सीधा वुनेंगे देखिए वन टू त्री फोर फाइब सेवन एट नाइन टेन देखिए दस फंदे हमने ये सीधे वुन लिये आप देखिए हमारा नेक्स्ट केबिल का पैटन चुरू होगा तो उसके लिए हम धागा आगे लाएंगे और केबिल को सेपरेट करने के लिए हम दो फंदे यहाँ पर उल्टे वुनेंगे दागा पीछे करेंगे आप हम चार फंदों में देखिए हम केबिल बनाएंगे तो ये चार फंदे हम सीधे वुनेंगे ये फोर ठीके अब लास में दो फंदे हैं इनको हम उल्टा ही बुने देखिए ये डिजाइन आपका अठारा फंदे का आई है लेकिन मैंने दो फंदे इस जगे पर लिए हैं ताकि जब आप इसको सिलेंगे तो यहाँ पर देखिए जैसे मैंने सिला हुआ हैं तो यहाँ यहाँ जब आप सिलेंगे तो इधर दिखने होंगे और इधर भी उल्टे फंदे होंगे तो जब आप इनको सिलेंगे तो आपका वह पैटन उल्टा ही आएगा जैसी की देखिए इधर आया है दिक है है इसलिए हमने सको इसा ली आए लेकिन आप 18 अपन्दे लेंगे तो सीधे फंदे देखे सीधे बुनेंगे तो 2 फंदे सीधे तो धागा आपने तरफ लाएंगे आप देखे 4 फंदे हमें उल्टे नजार आरहें तो 4 फंदे उल्टे बुनेंगे 1, 2, 3, 4, ठिक, लगा पिछे करेंगे, फिर 2 फंदे सीधे, ध्यान रखे, जब भी केवल बनाएं, तो आपको सीधा फंदा सीधा बनना आना है, उल्टा फंदा उल्टा रॉंग साइट से, तो आप लेके, 10 फंदे उल्टे हैं, तो उल्टा बनेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और ये 10, लगा पिछे कर लीजे, देखिए, दो फंदे सीधे हैं, इन्हें हम सीधा ही बना देंगे, तो इस तरीके से देखिए, हमने ये दो चलाएं, कम्प्लीट कर ली हैं, तो आप देखिए, यहाँ पर जो जादा फंदे हैं, मतलब 10 फंदे हैं, यहाँ पर हम अभी केबल नहीं बनाएंगे, केबल हम इन अभी 4 फंदों में बनाएंगे, ठीक है, तो आप देखिए, ये 2 फंदे हमने बुल लिए, 2 सलाई के, फिर करेंगे, सारे के सारे 10 फंदे हम सीधे बुनेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और ये 10, धागा आगे लाएंगे, यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, दो फंदे उल्टे, आपको हमेशा ही उल्टे ही बनाने है, राइट से भी और रॉंग साइट से सीधे, दागा पीछे करेंगे, आप देखिए, केवल बनाना है, ठीक है, तो केवल बनाने के लिए, आप केवल नेडल भी यूज़ कर सकते हैं, जादा फंदे बुनने के लि इस तरीके से और धीरे से इसको ऐसे पूल किया फिर ये वाला फंदा इसमें चड़ाया और इसको ऐसे देखिए फंदे हमारे क्रॉस हो गए हैं दोनों तो अब इन दोनों को ही हम सीधा बना कर कम्प्लीट करेंगे तो एक बार देखिए हमने इधर टर्ण कर लिया अब ये वाला फंदा इसकी जगा लाना है ठीक है तो देखिए कैसे करना है तो इस बार हम अपनी सलाई को दूसरे फंदे के पीछे डालेंगे देखिए आगे से नहीं डालेंगे पीछे से डालेंगे ये देखिए ऐसे ठीक ह तो आप देखिए pattern आपको भी दिखेगा बनने के बाद में फिर ये दो फंदे उल्टे इनको as it is हम उल्टा ही बना देंगे ठीक है तो row number जो आपकी 4 होगी या wrong side की जो भी जैसा फंदे आपको दिखेंगे आप इसको वैसा ही बनाएंगे मैं आपको सिर्फ फ्रंट साइड के फंदों का डिजाइन बताऊंगी देखिए चार सला ही हमने बुलनी है ठीक है तो आप देखिए इसमें हम अभी हम इसमें ही बनाएंगे डिजाइन इसको complete करेंगे तो सब 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और यह 10 यह देखिए तस फंदे बन लिए लागा आपने तरफ लाएंगे अब यह देखिए दो फंदे उल्टे हैं 1, 2 लागा पिछे तो आप देखिए हमने पहले यह वाले फंदे इधर लाए थे अब इस फंदे को हमें इस फंदे को हमें इस बनाए इसकी जगा पे रातना है तो देखिए कैसे गाएंगे इन दो फंदों के दूसरे फंदे में देखिए पीछे से हम सलाई को डालेंगे इस तरीके से अतलब क्रॉस कर दिया अब यह देखिए इधर टर्न हो जाएगा अब इन दोनों को सीधा बन नीचे 1, 2 ऐसे ही अब इस जगा लाना है तो देखिए आगे से निडल डालेंगे दूसरे फंदे में और इस तरीके से देखिए क्रोस कर देगे ऐसे इन दोनों को ही हमें सीधा बन देना है 1 और यह 2 दागा अपनी तरफ लाएंगे और यह दो अल्टे ही बना देंगे इस तरीके से हमारा यह एक हिरह प्टिकर केबल बना यए तो ऐसे ही डॅन उम्बर 6 पूरी बना लेंगे ठीक है कि ओफ्टेश कि हमें रौन उम्बर 6 भी बना ली है तो आप दीके मैं आपको बताते हूं तो देखे यहां पर रौन उम्बर 7 दो फंदे उल्टे 10 सीदे दो एल्टे चार सीधे 2 उल्टे इसे बनाएंगे रोज गोउर नुमबर नाइन फिर यही आगे जैसे नहीं वैसे ही बनाना है, row number 10, पीछे से आपको जो फंदे जैसे दिख रहे हैं, वैसे बनाएंगे, फिर row number 11, इसी तरीके से दो उल्टे, 10 सीधे, 2 उल्टे, 4 सीधे, 2 उल्टे, फिर row number 12, जो जैसे फंदे दिखेंगे, वैसे बन जाएंगे, तो देखें, basically मैं आपको बताना यह च 3, 4, 5, 6, ठीक है, और इसके बाद चार लाइन और हम बना लेंगे, तो देखें, तब हम इस केबल का टर्निंग करेंगे, तो इतना मैं बना लेती हूं, फिर मैं आपको इसको टर्न करके दिखाऊंगे, तो फ्रेंट्स देखें, मैंने पूरी 10 सलाईयां यह बना ली है, इस दागा पीछे कर देके, तो सबसे पहले, मैं पांच फंदे इस नेडल पर उतार लोंगे, इस तरहाल से देखें, वन, टू, त्री, फोर, और यह फाइब, ठीक है, उतार लिए फ्रेंट साइड में, देखें, मैंने इसको फ्रेंट साइड में रखा है, तो इस कैप में जो टर्निंग की है, केविल की, वो मैंने हमेशा हर तरफ से जितनी बार भी टर्निंग की है, वो फ्रेंट साइड में ही की है, एकी तरफ से मैंने इसको डारेक्शन देया है, ताकि जब यह इस तरीके से पुरी राउंड राउंड लगे, ठीक है, आप देखें, इतना कर लिया दो फंदे हमने ये बूली, 5 फंदे हमारे सलाई में आगे हैं, अब यह इन 5 को हम बुनेंगे, तो इस तरह से देखें, 1,2,3,4,5, देखें, ये फंदे मुन लिए अब इन फंदों को हम बुनेंगे, ठीक है, तो देखें कैसे बुनना है, ऐसे, देखिए वन टू त्री फोर और ये फाइब तो इस तरीके से देखिए आपका केबल इस तरह से देखिए टर्न होता हुआ न जा रहाएगा ठीक है आप देखिए ये डिसाइन जैसा देख रहा है वैसा ही हम फॉलो करेंगे देखिए दो फंदे ऐसे बुने दागा पिछे किया चार फंदे सीधे बुनेंगे वान टू थ्री फोर दागा आपने तरफ लाएगे दो फंदे उल्टे बुन देंगे तो ये रो नमबर 11 हमने पुल ली है रो नमबर 12 आपको जो जैसे फंदे दिख रहे हैं उसको वैसे ही बुना है तो मैं बुनकर कंप्लीट करकर आपको यहाँ पर दिखाती हूं तो फ्रेंट्स देखिए ये 12 सलाई हैं मैंने बना ली है तो आप आप क्या करेंगे देखिए नेक्स जो हम आप ये रो तेरमी बनेगी फिर से यही बाला पैटर्न यहाँ पर फॉलो होगा ठीक है और आप यहाँ पर इस तरीके से मार्क कर लीजेगा कि जहां से आपने इस केविल का टर्न किया है कुछ भी लगा लग सकते हैं तो जैसी ये दो दिख रहे हैं तो ये जब केविल हम इसकी टर्न कर लेंगे उसके बाद में मैंने ये देखे दो तो मतलब आट सलाई मैंने और बुनी थी ये केविल भी बनने के साथ में इंक्लूड करके तो इस तरीके से जब भी हम इस केविल की टर्न करेंगे तो हर बार में हम इन एक केविल के टर्निंग में दूसरी केविल जब हम टर्न करेंगे तो उसके बीच में बस इतने ही टर्णिंग किया है यह देखिए देखिए दस-दस के गैप में मैंने किया है तो यह इस तरीके से दिख रहा है जादा पास-पास करते तो यह बहुत एदम ऐसे चोटा-चोटा दिखता तो वह भी बहुत खुबसूरत लगता है तो जैसा आपको पसंदो आप उस के फंदे लिके हुए है तो बॉर्डर में 96 फंदे लिए हैं सलाई का साइज को 9 नमबर है तो अगर हम इसको एमम में देखें तो देखें म में में आपका आ रहा है 3.75 जा देखिए 3.75 है है इस तरीके से ठीक है तो यह हमारी बॉर्डर की है 3.75 mm तो इसके बाद में देखिए मैंने यहां पर फिर बॉडर बनाया है 34 रोज का मैंने बॉडर बनाया है क्षूर के थिक है 30 फ़ोज का बॉडर बनाया है वेर के मैने क्या किया है बॉडर BOND बाद में इसको कि मैंने आपने देखां रहें हैं और देखी मैंने इसको बольноकर बनाया है यह डिजाइन है कि देखे स्वेटर में ने बॉडर फोल्ड किया है तो हम जितना आप चाहें उतना बनाएं लेकिन अगर आप यही साइज बनाएंगे तो आपको यह बड़े बच्चे से लेके कोई भी लेडी आराम से इसको लगा सकती है तो आप देखे बॉडर बुनने के बाद में हमने अपने फंदे बढ़ाए हैं तो 34 रोस हमने बुल ली हैं तो जब रो नंबर 35 हम बनाएंगे रो नंबर 35 तो उसमें हमें करीब 14 फंदा बढ़ाने बढ़ेंगे ठीक है, 14 loops को हम बढ़ाएंगे तो हमारे पास loop हो जाएंगे, देखिए 96 अल्रेडी हमारे पास थे 14 loops हमने बढ़ा लिए तो देखिए कितने हो गए यह देखिए ठीक है, तो इतने फंदे हमारे पास हो गए है फिर जो हमने border बुनने के बाद में जो हमने यह row number 35 बनाएंगे उसे हम 8 नंबर की सलाई से बुनेंगे ठीक है, 8 नंबर की सलाई से उसे हम बुनेंगे तो यह हमने 110 फंदे कर लिए हैं वापस से जब हम row number 36 बुनेंगे वापस से सारे के सारे फंदे उल्टे बनाते हुए आपको complete कर देने हैं फिर आपका design सुरू होगा row number 37 से ठीक है, row number 37 से हमारा design सुरू होगा तो इसके लिए देखे मैंने कैसे किया है आपको जो starting फंदे हो हलांकि मैंने ये cap देखे, sil दिया है तो यहां पर मैं आपको बता देते हूँ यहां से मेरा starting point था यह देखे, यह जो मैंने cable बनाया हुआ है एक pattern, यहां यह मेरा starting point था और यह वारा last cable यह मेरा ending point था तो इसको मैंने इस जगह पर सिला हुआ है तो मैं आपको देखो, दिखा देती हूँ तो सबसे पहले हम देखे, दो फंदे लेंगे जिने हम उल्टा बनेंगे यह दो फंदे फिर देखे, चार फंदे हम सीधे बनेंगे इसके बाद में फिर, दो फंदे आपके उल्टे आएंगे इसके बाद में 10 फंदे आपके सीधे जाएंगे फिर देखे फिर यही पैटर्न आपका फिर चुरू होगा देखे, फिर से आपके दो फंदे उल्टे, चार फंदे, सीधे, दो फंदे, उल्टे और फिर ये बड़ा वाला केविल जिसे हमने दस फंदों में बनाया है ये देखिए, तो इसी तरीके से हम इसको बुनेंगे, तो आप यहाँ पर मैं इक बार यहाँ से पूरा लिख देती हूँ, ठीक है, फिर मैं आपको आगे दिखाऊंगी तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने पूरा लिख कर बता दिया, तो देखिए, स्टार्टिंग आपकी यहाँ से होगी फर्स्ट रो, रो नूमबर 37 मतलब डिजाइन का जो हमने डिवाडेशन कर किया है, वो यहाँ से किया है तो सबसे पहले 2 फंदे उल्टे, 4 सीधे, 2 उल्टे, फिर 10 फंदे सीधे, फिर अगें 2 सीधे, 4 उल्टे, 2 सीधे, 2 उल्टे, फिर 10 फंदे सीधे इसी तरीके से देखिए, फिर 2 फंदे उल्टे, 4 सीधे, 2 फंदे उल्टे तो हर जो हमने kevel बनाना है बड़ा वाला, 10 फंदों वाला, उसके वीच में हमने 8 फंदों का, देखिए Side Side में बड़े kevel के 2 फंदे उल्टे हैं, बीच में 4 फंदे सीधे हैं, तो इसी तरीके से देखिए मैंने divide किया है, और last में ये देखिए बड़ा kevel आएगा, फिर दो फंदे उल्टे आएंगे तो pattern आपका यहां से शुरू होगा फिर यहां से इस तरीके से last भे यह आएगा आपका ठीक है तो यह हमने ऐसे कर लिया है फिर जब आप wrong side से बुनेंगे उल्टे फंदों को आप उल्टा बुनेंगे सीधे फंदों को आप सीधा बुनेंगे ठीक है जैसा आपका pattern हो आपको वैसा ही follow करना है ठीक है तो देखिए इसकी मैं total length आपको बता देती हूँ तो अगर हम इसकी total length देखिए यहां से मैं इसको रख रही हूँ जहां से मैंने tight किया हुआ है ठीक है यहां से लेकर यहां तक यह 8 है ठीक है आठ है और देखिए cable design है और यह खिसता भी है तो अभी है हम और यहां से लेकर इधर तक यह साड़े साथ है करीब ठीक है तो इस तरीके से हम इसको पूरा बना लेंगे और डिजाइन पैटर्न आप फॉलो कर लेंगे और जब आप देखे मैंने यहाँ पर डिक्रीजिंग कहां से शुरू की है वो भी मैं आपको दिखा दे रहे हूँ तो यहां से जैसे मैंने decreasing शुरू की है तो मैं यहां से यहां तक मैं आपको नाप के बता देती हूँ तो जब मैंने करीब 7 इंच बना लिया है इसके बाद में मैंने देखिए यह decreasing शुरू की है यहां पर decreasing मैंने आगे से भी घटाए है जब wrong side से बुनती हूँ या यू तब भी हमने दो का एक design के pattern के हिसाब से किया है यह देखिए तो आप जैसे चाहें यहां पर आप सारे फंदे एक साथ लेकर भी आप उनको बान सकते हैं tight और उसको बाद में शिल सकते हैं तो यहां पर देखिए मैं आपको इसका सेला हुआ दिखाती हूँ यह देखिए यह जो है यह मैंने यहां पर सिला हुआ है देखिए कितना invisible है एकदम तो इसी तरीके से आप इस कैप को बना लेंगे ठीक है तो चलिए फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो से रिलेडेड़ कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट में लिखकर पूछिएगा थैंक यू झाल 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 झाल